नमस्कार दोस्तों आचा करते हूं अब लोग अच्छे होंगे तो अभी जो डीवाटू इन्वर्सिटी से अफिलेटेट जो भी कॉलेजेस है तो उनका जो इवन सेम के एक्जाम जो समर ट्वेंटीवन का एक्जाम के लिए लिंक ओपन हो चुका है और सभी बच्चों को वो एक्जाम फॉर्म भरना है 30 जून तक उसका लाज़ डेट है तो उनलाइन एक्जाम फॉर्म कैसे भरे बच्चे खुद अपने द्वारा एक्जाम फॉर्म भर सकते है और वो किस प्रकार से भर सकते है उसका प्रोसेस क्या है तो उसके बारे में यह वीडियो है तो लिंक है या वेबसाइट है डिरेक्ली यहाँ पर या फिर तुम Google में सर्च कर सकते हैं डीवाटू स्टुडेंट लॉग इन तो यह क्लिक करने के बाद जैसे ही स्टुडेंट्स लॉग इन लिखेंगे और एंटर करेंगे तो यह जो पहला लिंक है formfilling.diva2apps.in तो उसको क्लिक करना है और फिर इस प्रकर से हमारा sign-in का जो window ओपन हो जाएगा यहाँ पे देख सकते हैं यूजर नेम और हमें password डलना है यूजर नेम जो होता है जो है स्टुडेंट्स का जो PRN नंबर है वो है और password जो है उनका mobile नंबर तो हम एक username डाले और यहाँ पे password डाले तो as a student कैसे हम लोग exam form बार सकते हैं वो देखने वाले हैं तो हमको सबसे पहले अपने portal पे as a student login करना होगा username और password डालके तो password डाल रहे हैं तो username और password डालके as a student हम लोग login करेंगे तो जैसे ही login करेंगे तो यह home page आ जाता है home page जहां पे पूरे detail देखे रहता है तो हमको exam form बरना है तो यह exam form पे क्लिक करना है और जैसे summer 21 select किया और enter किया इस प्रकार से हमारा जो same है ठीक है दीखेगा और हमारा subject कौन-कौन सा है तो जो regular common subject है वो by default select होके रहता है जैसे यह देख सकते है first, second, third, fourth तो यह सब subject जो है वो by default select होके है अब उसमें क्या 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 रहता है कौन सा subject में तुम्हारा continuous assessment है किस में तुम्हारा practical है किस में तुम्हारा mid-some exam है वगरह देखे है तो यह जो दिख रहा है तुमको यहाँ पे तुमको select करना है क्योंकि यह elective है अब elective में तीन subject देके है ठीक है तो यह तीन subject में college ने कौन सा subject select किया है तो जो subject teacher है उनसे पूछ के हम लोग उसको select करते है तो second जो lot है उसमें से अभी अपने को elective select करना है तो जिस प्रकर से यहाँ पे देखे switch gear and protection, second जो है computer added design, third जो है micro mechatronics तो हम protection जैसे select करेंगे तो इधर by default उससे related जो भी तुमारा assessment वगरा है mid-same exam वगरा वो सब select हो जाता है तो हमको सिर्फ subject select करना है वो भी कौन सा जो हमारे elective subjects है और elective subjects जो है तुमारे department से faculty जो subject teacher उनसे वो clear confirm करके यह करना है अब जैसे हमने वो select कर लिए बाद में submit किये तो इस परकर से हमारे जो subject है वो list आ जाता है कौन-कौन सा subject हमको paper देना है कौन-कौन से subject हमको appear होना है exam में यह list आ गया और उसके बाद तुमको देखे है 1000 रूपिस fees है और तुमको enter करना है और इस परकर से तुमारा exam form भरना हो जाता है